आप देख रहे हैं ददस्तक 24 आपको लेकर चलते हैं यूपी के जिला गाजीपुर के मरदाह ब्लॉक के गोबिंद पुर गाउं में यहां नन्हकू परजापती के दिन आर्थिक तंगी में बीत रहे हैं वे कई सरकारी दाउं के बाद भी तिरपाल में रहने को मजबूर हैं भेंकर बरसात हो या कड़कडाती ठंड उनका आसियाना बस यही तिरपाल है आएए देखते हैं समादाता अखलेश मौर की रिपोर्ट कि आज भी हमारे भारत के गाओं गरीब के लोग गरीब मजदूर लोग कैसी स्थितियों में जीवन बिता रहे हैं यह बिलकुल ऐसी चीजे जो हम आपको दिखा रहे हैं देखने के बाद वास्तों में गरीबी की क्या स्थिति है यह देखने को आपको मिलेगा गरीबी का दर्द आपके दिल से भी छलकेगा जब आप देख पाएंगे यह हम मौझूद हैं इस वक्त गोबिंदपूर किरत गाओं के ननकू प्रजापती के घर पर ननकू प्रजापती जो कुम्हार विरादरी से पिछड़े वर्ग में आते हैं इनके आशियाने को इनका यही मकान है यही आपका दर्वाजा चाने ऑ fi जो तिर वे डाल करके और बास के सहारे इस काली वाली प्लास्टिक को लगा करके और इसी में गुजर वसर करता है ननकू प्रजापती का परिवार, जिस परिवार में ननकू प्रजापती के बुजूर्ग पिताजी, बुजूर्ग माताजी, तीन बेटियां और छोटा बेटा जिसकी उमर 12 साल है, बड़ी बेटी, निर्मला 24 साल, उससे छोटी बेटी और माता पिता के साथ किस घर में रह पाते हैं आईए हम दिखाते हैं आपको ये मकान है यहाँ पर यही बिलकुल ये ननको प्रजापती का चूला है यही खाना बनता है ये उपले से और लकडी से ये गोबर के उपले से और लकडी से ये चूला है जहां खाना बनता हम देख पा रहे हैं कि यहां खाने पीने के बरतन शामान रखे हुए हैं और जो इनके घर की ग्रिहस्ति है जो शामान है उसे हम देख पा रहे हैं कि किस तरह से यहां बिल्कुल छोटा सा यह घर है इसी में यहां रहने सोने की व्योस्ता है यहां इनके थोड़ा सा कुछ बोरियां है जिसमें अनाज रखा गया है और ये छोटा सा घर है जिसमें किसी तरह से किस तरह से यह गरीब परिवार यहां पर अपना जीवन बसर करता है